नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप सब? आज हम स्वर माला के स्वर उ की मात्रा के शब्द पढ़ेंगे. जैसे आप एकदम से जटका लगता है, कैसे बोलते हैं? वो इंग्लिश में उ होता है, लेकिन हम छोटे उ को उ बोलते हैं. आईए पढ़ते हैं. दो अक्षर से बने उ की मात्रा के शब्द. बच्चों, छोटे उ की मात्रा व्यंजन के नीचे लगती है. ये जो खड़ी रंडी है, इसको इंग्लिश में स्टैंडिंग लाइन कहते हैं. व्यंजन की जो स्टैंडिंग लाइन होती है, उसके नीचे लगती है. और जब हम व्यंजन के नीचे छोटे उकी मात्रा लगाते हैं, तो उसकी ध्वनी थोड़ी सी धीरे हो जाती है, थोड़ी सी अलग हो जाती है, आईए देखते हैं, जैसे च, छोटे उकी मात्रा प, तो चुप, प, चुप, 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 स, छोटे उकी मात्रा न, छोटे उकी मात्रा लखुल प छोटे उकी मात्रा त्रपुत्र ग छोटे उकी मात्रा मगुम छोटे उकी मात्रा प छुप प छुप त छोटे उकी मात्रा म तुप म तुम प छोटे उकी मात्रा लखुल प पुल श छोटे उकी मात्रा भ शुप भ शुप म ध छोटे उकी मात्रा म धु ग छोटे उकी मात्रा भ गुप भ गुप गुप क छोटे उकी मात्रा छ कुप छ कुच ख छोटे उकी मात्रा भ खुश द छोटे उकी मात्रा न धु न धुन क छोटे उकी मात्रा ल कुप ल कुल आईए बच्चों फिर से दोर आएं चुप पचुप सुप न सुल कुप ला खुल पुप ट्रा पुट्रा गुप मा गुम चुप पचुप तु मा तुम पुप ला पुल शुभ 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 मा धू मधू गुड़ गुड़ कुछ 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 खुश दु न धुन कुछ ल कुल अन्यवाद बच्चों फिर से मिलते हैं